नमस्कार दोस्तों तो स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल जिसका नाम है krackofficer. जी हाँ, मैं फिर से आ चुका हूं और आज आपको nda cds की सीरीज में मैं क्या लाया हूं, spotting error जो कि adjective का लाया हूं। मैंने इससे पहले वाला पार्ट जिसने नहीं देखा प्लीज चले जाइए प्लेलिस्ट में और देख लीजिए वहां से, क्योंकि आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट होने वाला है। मैं बता रहा हूं, आपका जो nda cds का एग्जाम है English में spotting error अगर आएगा तो आप ऐसे नहीं कर पाएंगे, मैं बता दे रहा हूं पहले, बहुत ज्यादा समस्या हो जाएगी वरना। इसलिए कुछ लाया हूं तो उसको थोड़ा समझिए, किस तरह के questions आ रहे हैं उसको थोड़ा सा समझ लेते हैं हम, और उसके बाद आप लगाइए, इजीली हो जाएगा। बाकी इडियम फ्रेजेस हो गया या पैसेज हो गया, ठीक है, उसके बाद आपके वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो गए, ठीक है, एंटोनिम्स सिनोनिम्स हो गए, इनको भी मैं धीरे-धीरे questions को लिया करूंगा ताकि आपको बहुत ज्यादा फायदा हो जाए और आप एग्जाम को क्रैक कर जाएं। देखिए एसएसबी जो मैंने पहले ही बताया था इंटरव्यू का प्रोसेस, उसको इस समय मैंने होल्ड पे डाल दिया क्योंकि फर्स्ट फोकस यहां पे करिए आप, ठीक है। वो प्रोसेस जो है मैं आपको बहुत ज्यादा अच्छे मेथड बताऊंगा कैसे हम पीपीडीटी को क्रैक करें, जो सेकंड राउंड होता है एफएसबी वाला उसको भी कैसे क्रैक करें, ठीक है। सो फिलहाल तो हम जो यहां आ रहे हैं spotting error English पे ध्यान देते हैं क्योंकि एसएसबी आगे का फेज है। अगर आप यही क्रैक नहीं कर पाएंगे तो एसएसबी कैसे होगा, ठीक है ना। सो इसको तो क्रैक करना फर्स्ट होना चाहिए अपना। सो पहले हम spotting error पे, इसलिए मैं देखिए अभी मेरी जितनी video देखेंगे आपने, मैंने English जो nda cds की बात कर रहा हूं उसकी video की, उसमें क्या मैंने English जितनी भी पढ़ाई है सब में spotting error पढ़ाया है, कुछ नहीं पढ़ा है, पूरा एक महीना हो गया, जनवरी से स्टार्ट करी है मैंने spotting error पढ़ाया है, ठीक है। क्योंकि मैं कोशिश क्या कर रहा हूं, spotting error का पार्ट जब कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद इडियम फ्रेजेस को हम कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद क्या है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन कर लेंगे, प्रीपोजिशन वगैरह ये तो इसी में आ ही जाएगा, मैं आपको spotting error में कंप्लीट करवा दूंगा, ठीक है। ईडी और रही बात, अ, एंटोनिम्स और सिनोनिम्स की, उसको भी आपको questions को दिया करूंगा। अगर आपको अलग से रिक्वायरमेंट है तो आप मेरे को कमेंट में लिख दीजिएगा कि सर ऐसा चाहिए हमें, एंटोनिम सिनोनिम्स के क्वेश्चन भी प्लीज दे दीजिए करिए। सो मैं आपको कमेंट सेक्शन में पढ़ने के बाद मैं दिया करूंगा, ठीक है। सो देखते हैं फिलहाल क्या है यहाँ पे spotting error में adjective का। तो पहला क्वेश्चन लिखा है, the two first to arrive were the lucky recipients of a surprise gift. देखिए अब ये वर्ड दिख रहा होगा द टू फर्स्ट, भाई थोड़ा सा अटपटा नहीं लिख रहा है, हैं? वैसे भी अगर हल्की बहुत English बोल लेते हैं या पढ़ते ही हैं, मैं बोल रहा हूं ये अटपटा लग रहा होगा, पक्का गारंटी दे रहा हूं, पक्का लग रहा होगा अटपटा। सो, एक तो ये इसी से पहचान जाएंगे भाई एरर है इसमें, और दूसरा जो बेसिक नियम हमने पहली वाली video में जिसने देखी देख ले, उसमें ये लिखा था कार्डिनल्स ऑर्डिनल्स, मतलब क्या लिखा था, ऑर्डिनल्स से कार्डिनल से पहले आएंगे। अब मैं बता देता हूं कार्डिनल्स ऑर्डिनल्स क्या है, पहले भी बताया था। ये जो टू वन थ्री इस तरीके के नंबर जो हम ले रहे हैं ना, टू वन थ्री, तो ये सब क्या है, फोर फाइव जो भी है ये सब क्या है, ये सब कार्डिनल्स आते हैं। क्या कहलाते हैं ये, कार्डिनल्स। और जो ये है फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, ये क्या कहलाते हैं, ये ऑर्डिनल्स और ये कार्डिनल्स, ठीक है ना, ये कार्डिनल्स, ये ऑर्डिनल्स। सो कभी भी सेंटेंस फॉर्मिंग आ रहा है तो ये क्या होगा, ये ऑर्डिनल्स पहले बनेगा और कार्डिनल्स बाद में, यानी हमारा करेक्ट सेंटेंस क्या होगा, करेक्ट सेंटेंस क्या होगा, the first two to arrive were the lucky recipients of a surprise gift. <laughs> ठीक है, क्या बनेगा, the first two to arrive were the lucky recipients of a surprise gift, ये बनेगा। ठीक है, आ गया समझ में। दूसरा देखते हैं, a few word of gratitude are enough to express your feelings sincerely. ठीक है, अ फ्यू मैंने पढ़ाया था, ध्यान देंगे, अ फ्यू, द फ्यू, ठीक है, फ्यू, इस तरीके के वर्ड जब भी आ रहे हैं, सो हमारा जो नाउन यूज होगा, ठीक है ना, इस वर्ड के बाद हमारा जो नाउन यूज होगा वो कैसा रहेगा, प्लूरल रहेगा। सो हियर वर्ड क्या है, यहां पे क्या है वर्ड, सिंगुलर। सो क्या यूज होगा, अ फ्यू वर्ड्स, क्या होगा, अ फ्यू वर्ड्स, ठीक है, अ फ्यू वर्ड्स, क्या होगा पूरा sentence, a few words of gratitude are enough to express your feelings sincerely. ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्या कह रहा है। देखिए, of the two great cities, ये सी है, सही से बनाइए ना सर आप भी ना, हाँ क्या लिखा है, of the two great cities the former is biggest. ध्यान देना, of the two great cities the former is biggest. देखिए यहां जो ये लिखा है बिग, बिगर, बिगेस्ट, कौन सी डिग्री है, बिग, बिगर, बिगेस्ट, कौन सी डिग्री आ गई है, सुपरलेटिव। लेकिन यहां पे बात हो रही है of the two great cities, that means यहां दो सिटीज के बीच की बात हो रही है, दैट मींस दो सिटीज की बात हो रही है, तो कंपैरेटिव कंपैरिजन होगा, सो कंपैरेटिव डिग्री यूज होगी, सो बिग बिगर, यानी क्या यूज होना चाहिए, बिगर होना चाहिए ना, सुपरलेटिव क्यों होगा। सो क्या बनेगा, of the two great cities the former is bigger, ये होगा करेक्ट, ना कि ये। ठीक है, आया समझ, बिल्कुल आया होगा। उसके बाद everyone agrees that the Ganga is the holiest of all other rivers of India. देख लीजिए क्या लिखा है, everyone agrees that the Ganga is the holiest of all other river नहीं होगा, अदर, यहां पे ऑल अदर दूसरों से नहीं, यहां क्या होगा, ऑल द रिवर्स, ये जो द डिनोट होता है ना सभी रिवर के लिए होता है, ऑल द यानी यहां पे अदर नहीं आएगा, क्या आएगा, ऑल द। ये जो द रिवर लगता है, द पुअर लगाते हैं, पूरी एक कैटेगरी को डिनोट करते हैं, हमने पहले बताया था ना, पहले भी पढ़ा था, ठीक है। सो यहां पे क्या होगा, everyone agrees that the Ganga is the holiest, यानी पूरी कैटेगरी को यहां पे डिनोट कर रहा है कि द रिवर्स, ठीक है, दैट Holiest of all the rivers of India ठीक है? यहाँ लगेगा द अदर नहीं लगेगा, ध्यान देना। तो सेंटेंस को हम पढ़ते हुए चलेंगे ना, तभी हमें समझ में आएगा। मैं पहले ही कह रहा हूँ, हमें ट्रांसलेशन की कोई ज़रूरत नहीं है। कहीं ट्रांसलेशन करने बैठ जाएँ, अगर ट्रांसलेशन करने बैठ गए ना तो निकल जाएगा सब। और खासकर एक बात और बताऊँगा मैं, हमारे हिंदी मीडियम के छात्रों के लिए। मैंने देखा है क्योंकि मैं भी यूपी में अभी फ़िलहाल आया हूँ रहने, पहले तो नहीं था, लेकिन जब से आया हूँ मैंने यहाँ पे एक चीज़ कॉमन देखी, जो भी मेरे से मिलते हैं उनकी एक समस्या ये रहती है, सर हमारी English थोड़ी सी कमज़ोर है, सो हम nda cds का एग्ज़ाम को फिल भी करें या नहीं? भाई क्रैक व्रैक की तो बाद की बात रही, फिल भी करें या नहीं, ये बोलते हैं, क्योंकि उनका कहना ये रहता है कि हमारी English कमज़ोर है, सो उसमें English वगैरह ज़्यादा पूछते हैं। तो मैं ये बताना चाहूँगा भाई आप जैसे भाइयों के लिए ऐसी कोई समस्या नहीं होगी, क्योंकि देखिए ये जो English है, मैंने पहले की आपको ट्रांसलेशन नहीं, हमें बेसिक नियम पे काम करती है, कोई ट्रांसलेशन नहीं है कि English और हिंदी में आप ट्रांसलेट करें, ठीक है, English और हिंदी में आप ट्रांसलेट करें तभी। भाई मैंने पहले बोला किसी की भी मैंने मीनिंग नहीं बताई, बताई नहीं बताई, क्योंकि ज़रूरत ही नहीं है, हमें सिर्फ़ सेंटेंस को पढ़ना है, बस इतना तो आपको English आना चाहिए कि सेंटेंस को आप पढ़ सकें और जो बेसिक नियम सिखाए उसमें से फाइंड आउट कर सकें एरर। सो ये मेथड होता है, समझे? तो ये मेथड होता है एरर फाइंडिंग का, ना कि ट्रांसलेशन। और बाकी एंटोनिम्स, सिनोनिम्स, इडियम फ्रेजेस, उनको भी याद करने के एक पैटर्न है, practice से बनता है सब कुछ, ऐसे नहीं आती है। सो आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें, ठीक है। प्लीज video को देखें, लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि इस समय कम है तो मैं भी कई बार क्या होता है डिमोटिवेट हो जाता हूं कि यार सब्सक्रिप्शन अभी अपने पास कम है। मानता हूं एक महीना हुआ, लेकिन मेहनत तो बहुत कम नहीं हो रही है, आपके लिए कर रहा हूं ना, ठीक है ना। सो टेंशन ना ले, मैं बोल रहा हूं कोई सा बोर्ड हुआ आपका, मैं गारंटी ले रहा हूं। और उसके बाद हाँ एसएसबी की बात, हाँ एक प्रॉब्लम उनकी ये भी रहती कि एसएसबी का इंटरव्यू मानो एग्जाम क्रैक कर भी लिया जैसे तैसे, उसके बाद एसएसबी इंटरव्यू में कैसे बोलेंगे English बोलना नहीं आता है। <laughs> English बोलना नहीं आता है। इनके लिए दो तीन चीज बताऊँगा, दो भी नहीं तीन चीज है हमारे पास, ठीक है, उसको हम यूज करेंगे, बहुत ज्यादा फायदा होगा। बता ही दूँ, चलो बता ही दूँ, जब मैं इस समय बात ही हो रही है तो बता देता हूं। देखिए मैं खासकर देखिए एक तो पैसे की चीज बता रहा हूं, एक क्रेमली ऐप है, सॉरी कैम्बली, कैम्बली पैसे बहुत ऐड आती होगी, उससे क्या वहाँ पे आपके पास फेस टू फेस ऑनलाइन की बात कर रहा हूं, आप किसी एक टीचर, ठीक है, या कोई वहाँ का दूसरे रीजन का जो आपको English सीखनी है, तो उससे चाहे आप गलत English बोलते हैं उससे क्या करेंगे, एटलीस्ट कम्युनिकेट करेंगे, विदाउट एनी हेजिटेशन कोई हेजिटेशन नहीं, वो अपने लैपटॉप में, आप अपने लैपटॉप में कम्युनिकेट करेंगे। कई बार दो स्टूडेंट भी होते हैं तो आप अपनी बातें करेंगे जस्ट नॉर्मल कम्युनिकेशन चाहे गलत बोलो तो वो आपको क्या सुधारेगा। सो, एक तो वे ये है बहुत अच्छा वे है मैं बता रहा हूँ बहुत ही अच्छा तरीका है English को बेहतर बनाने का बोलने के लिए कह रहा हूँ। दूसरा तरीका जिसमें आपको थोड़ा सा क्या एंड्रॉयड फ़ोन का यूज़ करना पड़ेगा। क्या करना है? एक ऐप है देखिए मैं किसी को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ पहले बता रहा हूँ। जस्ट गो एक ऐप है एंड्रॉयड की जो आप प्ले स्टोर पे नहीं मिलेगी गूगल पे मिलेगी। कहा मिलेगी? गूगल पे आप टाइप करेंगे जस्ट गो और वहाँ लिख देंगे ड्रू ड्रू ब्रिंस्की ठीक है? ये एक ट्रेवलर है 195 प्लस कंट्री को घूम चुका है, ठीक है? सो बहुत अनुभवी है। इसने एक ऐप बनाया है, लेकिन बस थोड़ा सा बच के रहेंगे। कभी भी यहाँ पे यहाँ करेंगे, यहाँ पे क्रिप्टो करेंसी का थोड़ा सा फंडा ज़्यादा है। मैसेज करेंगे, sir are you invested in this इस तरीके की बातें करते हैं। सो आप उनसे चैट करिए, बात करिए, ठीक है? लेकिन बस अपना कुछ डिटेल शेयर नहीं करना, बस इतना बताऊँगा, ठीक है ना? क्योंकि भाई वो माइनर्स बैठे रहते हैं बहुत बहुत खतरनाक होते हैं, हैकिंग पूरा कर लेंगे। बस हैकिंग का नाम लिया तो घबराना मत भाई, यूज़ करो English को कैसे यूज़ करते हो आप वहाँ मैसेज लिखेंगे, वो आपको मैसेज लिखेंगे, एक नई बात होगी, नई भाषा चलेगी, ठीक है? सो उसमें क्या आपकी English बहुत अच्छी होने वाली है, मैं बता रहा हूँ, क्योंकि नए नए वर्ड आप देखेंगे। अब वो भेज रहा है आपको मैसेज, आपको नहीं समझ आ रहा है, ओपन करिए ना अपना गूगल डिक्शनरी जो वगैरह है अपने पास, देख लीजिए, आपको बहुत अच्छी English धीरे धीरे कुछ ही टाइम पे, जब तक मेरे ख्याल से आपका एग्ज़ाम है, आपको बहुत ज्यादा फायदा हो जाएगा। और दूसरा मेथड तो ये है ही, शीशे के सामने खड़े हो जाइए, बोलिए, पहले शीशे के सामने, पहले ऐसे ही बोलिए, क्योंकि शीशे के सामने अपना चेहरा देखे फिर आ जाएँगे, फिर हेजिटेट हो जाएँगे, कंफ्यूज हो जाएँगे। बिना शीशे से पहले बोलिए, बाद में शीशे के सामने। सो ये तीन मैंने बता दिए ना, कैम्बली मत करिए क्योंकि पैसा लगेगा, अभी कौन पैसा देगा, ठीक है? टॉपिक से ज्यादा भटक गए, आ जाइए यहाँ पे। क्या है next, the railways have made crossing the tracks a punished offence. देखिए पनिश्ड ऑफेंस लिखा है, यहाँ पे बात हो रही है adjective का। पनिश का adjective क्या होता है? पनिशेबल। तो यहाँ पे क्या होगा? P U N I S H A B L E, punishable offence. क्या होगा? The railways have made crossing the tracks a punishable offence. और मैंने एक चीज और बता रखी थी कि नाउन जो होगा उससे पहले adjective आएगा और वर्ब के बाद adjective आएगा। सो ये बात को भी आप ध्यान रख लेना, पहले भी बता चुका हूँ मैं, ठीक है। दूसरा, two lakh of people attended the meeting held in the parade ground, parade ground या parade ground. So two lakh of people, भाई टू लाख के साथ ऑफ नहीं लगता, यहाँ पे ध्यान रखना, इस तरीके का जब वर्ड आता है टू लाख ऑफ पीपल, तो ऑफ पीपल नहीं लगता है। अगर या तो ऐसे होता लैक्स ऑफ पीपल, थाउजेंड्स ऑफ़ पीपल बताया था ना मैंने। सो, उसमें तो ऑफ़ लग रहे लेकिन यहाँ पे सीधा सीधा बता रहा है डेफिनेट है टू लैख टू लैख ये डेफिनेट अमाउंट है ना ठीक है? सो, इसके केस में ऑफ़ नहीं लगे तो क्या लगेगा? टू लैख पीपल इसको हटा दो भाई साहब क्या लगेगा? Two lakh people attended the meeting held in the parade ground ठीक है? देखिए बहुत मेहनत करके पढ़ा रहा हूँ फोकस कर लीजिए भाई। मैं आपका मैं पहले ही कह दिया English में आपकी अच्छी कर दूँगा nda cds में और वैसे भी अच्छी कर दूँगा मैं ठीक है? Can you tell me how many eggs and milks he has bought he has brought can you tell me how many देखिए एग्स आ रहा है और मिल्क अब ये बताइए मिल्क कौन सा नाउन हो गया भाई? गिन सकते हो क्या? काउंटेबल है अनकाउंटेबल है क्या है? अनकाउंटेबल ऑब्वियसली अनकाउंटेबल नाउन है। इसको गिन थोड़ी सकते हैं। तो इसमें मेनी कैसे आ जाएगा? जहाँ अनकाउंटेबल आता है उसके साथ मेनी नहीं होता है, क्या होता है? मच। सो क्या होगा? Can you tell me how much how much eggs and milk he has brought ठीक है? Her black long hair adds glamour to her looks क्या कह रहा है? हर ब्लैक लॉन्ग हेयर देखिए, कुछ सेंटेंस ऐसे बनते हैं adjective की अगर बात करूँ तो उसमें क्या ये आ रहा है, जैसे ब्लैक आया, फिर लॉन्ग आया, फिर हेयर आया, ये तो रहा अपना क्या नाउन ठीक है? ये नाउन है, लेकिन ये दोनों adjective है, ब्लैक भी है, लॉन्ग भी है। सो, ध्यान रखना, कभी भी बात हो रही हो कलर के adjective की और ये साइज़ के adjective की, तो साइज़ वाला पहले आएगा, कलर वाला बाद में आता है। तो इसलिए क्या हो जाएगा, her long black hair adds glamour to her looks ठीक है। सो देखिए, इसलिए मैं कह रहा हूं पहली वाली video बहुत ज्यादा जरूरी हो जाती है हमारी देखनी, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, I saw an anxious pale girl who was fidgeting near the ICU. फिर हो गया एंग्जियस मतलब क्या, चिंतित, चिंता करने वाला या चिंतित। I saw anxious pale girl, अब यहाँ देखिए बात हो रही है फिर कलर की, यहाँ पे बात हो रही है किसकी, इमोशन की, चिंता करना, डेट ये क्या है, this is the emotion here. So emotion बाद में आएगा and in case of colour, colour पहला आएगा। So correct form of sentence क्या बन जाएगा, आई सॉ अ, हाँ एन थोड़ी लगेगा, फिर पेल के साथ एन थोड़ी लगेगा ना, है ना। अगर यहाँ एंग्जियस होता सो यहाँ पे तो एन लगता, लेकिन यहाँ पेल आ रहा है तो एन थोड़ी लगेगा, क्या लगेगा, I saw a pale girl, यहाँ पे ध्यान रखना ये एन हट जाएगा, क्या बनेगा, सिर्फ अ। तो I saw a pale anxious girl who was fidgeting near the ICU, ठीक है।
नेक्स्ट है you can trust this channel for the last news of this hour. देखिए बात हो रही है you can trust this channel for the last news. भाई last news of this hour, इस, इस समय की बात हो रही है। देन द न्यूज कौन सी होना चाहिए? लेटेस्ट होगा ना। कभी भी, कभी भी जो नई एकदम ताजी कोई भी चाहे सब्जी हो कोई मूवी हो, तो उसको हम क्या बोलते हैं? लेटेस्ट, है ना। सो यहाँ पे क्या लेटेस्ट न्यूज की बात हो रही है। You can trust this channel for the latest news of this hour, इस समय की। Nowadays the weather is getting cold and colder. देखिए यहाँ पे क्या बात हो रही है, नाउअडेज, आजकल की बात हो रही है। Nowadays the weather is getting cold and colder, यानी सडन चेंज आ रहा है यहाँ पे कहीं वेदर में बात हो रही है, sudden change is getting cold and colder, तो इसमें कंपैरेटिव आएगा। कौन सी डिग्री लगेगी? कंपैरेटिव। इसलिए यहाँ पे ध्यान रखना, जब कंटिन्यूअस अचानक सडन चेंज हो रहा हो सो कंपैरेटिव डिग्री इस केस में, ऐसे केस में लगता है। यानी यहाँ पे क्या होगा? कोल्डर। सो करेक्ट क्या होगा? Nowadays the weather is getting colder and colder. That's it, good, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? This photograph was comparatively better than that which he had kept in his purse, in his purse. देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, एक बार थोड़ा सा देख लेंगे। दिस फोटोग्राफ वाज कंपैरेटिवली, क्या लगा है? कंपैरेटिवली। अब देखिए भाई साहब, कंपैरेटिवली लगा है, सो गुड, बेटर, बेस्ट, ये तो होता है, हमें पता है, गुड, बेटर, बेस्ट। लेकिन ध्यान रखना जब कंपैरेटिवली लगा है तो यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री नहीं आएगी, यहाँ पे कौन सी डिग्री आएगी? यहाँ पे पॉजिटिव डिग्री आएगी। क्या होती है इसकी positive degree? Good, better, best, मतलब कौन सी हो गई? गुड। कौन सी हो गई? गुड। खाने वाला गुड़ नहीं भाई, good, good, G double O D. तो क्या बन गया? The photographer was comparatively good then that which he had kept in his purse. ध्यान रखना, देखिए मैं इसलिए मैंने क्या बताया, मैं पहले आपको कराता हूँ इसके जो बेसिक रूल्स होते हैं, उसके बाद आपको क्वेश्चन कराता हूँ, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है? Many a boys are absent today. Many, many a, अब क्या लगेगा? मेनी अ, उसके बाद क्या लिखा है? बॉयज आर, इसमें क्या लगेगा भाई? इसमें आ जाएगा क्या? मेनी जो अ लगा है इसके साथ क्या लगना चाहिए? इसके साथ लगेगा भाई सिंगुलर। कौन सा नाउन आएगा? सिंगुलर नाउन आ जाएगा। इस तरीके मेनी अ, अ लगा है ना, सो यहाँ सिंगुलर को डिनोट कर रहा है, तो यानी नाउन क्या आना चाहिए? सिंगुलर आना चाहिए। सो मेनी अ बॉय इज़ क्या आएगा? मेनी अ बॉयज़ नहीं होगा ना, boy is, many a boy is, ये तो रॉन्ग हो गया। Many a boy is absent today, अब सही हुआ, ठीक है। सो ये रहा आज का आपका spotting error के कुछ questions, ठीक है। सो हम practice करते रहेंगे और एग्जाम नजदीक आ रहा है तो घबराना नहीं है। मैं पहले ही कह चुका हूं, जिसको अगर दिक्कत आ रही है प्लीज मेरे को कमेंट कर दीजिए, अभी भी समय बता रहा हूं, कमेंट कर दीजिए, मैं आपको और भी कुछ करा सकता हूं, लेकिन एटलीस्ट आप कमेंट तो करिए भाई साहब, ठीक है। मैं तो अभी इस समय सीरीज करा रहा हूं, आपको फायदा मिलने वाला है, बस इतना कहूंगा। देखिए भरोसा करेंगे तभी आपको फायदा होगा, <laughs> अदरवाइज मैं कैसे कह सकता हूं, ठीक है। क्योंकि एसएसबी मैं भी दिया हूं, मैं भी पहुंचा हूं कॉन्फ्रेंस तक, सो बिना अनुभव के मैं कह नहीं रहा हूं, बिना अनुभव के मैं पढ़ा नहीं रहा हूं। आपको पता, मैं मेरी प्रोफाइल में जाइए, आप एक बार चेक करिए मैंने क्या लिखा है, झूठ लिखा हो तो बताइए, ठीक है। सो आज इतना ही, नेक्स्ट हम जल्दी ही पहुंचने वाले हैं एरर को खत्म करके, कहा इडियम फ्रेजेस, ठीक है, सिनोनिम एंटोनिम्स, उनके questions मैं सोच रहा हूं शायद डेली उसको भी कुछ पांच पांच, ज़्यादा नहीं तो पांच पांच तो दे दिया करूं, है ना। सो वो देखेंगे, आप, आप कमेंट करके बताइए मैं दूं या नहीं दूं डेली, अगर कमेंट करेंगे तो फिर मैं कुछ रिप्लाई करता हूं, ठीक है। सो फिलहाल तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट मैं ला रहा हूं इसका जो नेक्स्ट पार्ट है वो देखते हैं, adjective खत्म, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, बाय बाय और जय हिंद।